करने जा रही हूं एक कंपारिजन वीडियो और आज मैं कंपेर करूंगी दो फांडेशन को क्या कह सकते हैं फांडेशन एंड बीबी क्रीम को यह है गाइस ब्लू हेवन का नूली लांच ब्लू हेवन हाई कवरेज फांडेशन विद प्राइमर SPF 50 प्लस पी ए ट्रिपल प्लस और दूसरी जगह है हमारा पॉंड्स वाइड ब्यूटी बीबी प्लस क्रीम यह दोनों ही प्रोडेट्स हैं एक फांडेशन प्रोडेट्स मतलब की फांडेशन के काम करते हैं तो आज मैं बताऊंगी कि कौन सा प्रोडेट्स आपके लिए बेटर है तो प्लीज वीडियो के एंड तक जरूर बने रह प्रोडेशन 45 ग्राम का है और इसका प्राइज 350 रूपीज साथ में आपको एक इस पर ब्यूटी स्पॉंज मिलेगा जो की 100 रूपीज का आता है तो यह आप मान लीजे 250 का आपको फांडेशन पढ़ेगा दूसरी जगह है हमारा पॉंड्स बीवी वाइड ब्यूटी आप इसको लोकल स्टोर में भी चेक कर सकते हैं तो बात करें शेड रेंज के तो गाइस इसमें ब्लू हैविन हाइक कवरिश फांडेशन 5 शेड अवलेबल है और ज्यादा तर सारे शेड रेंज जो है और इंजिश स्किन टोन लिए हुए है थोड़ा सा तो यह इसमें मेरा शेड है 01 क्रीम बीच जो कि इसका सबसे लाइटेश शेड है और अगर आफ बहुत जादा फेरिश साइड हो तो आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है इसमें अपना शेड चूज करने में आप देख सकते हो यह है हमारा हाई कवरिश फांडेशन और यह है हमारा काक्रम तो आप देख सकते हो कि जबंड की क्रीम है यह लाइट है और यह जो हामारा ब्लू हेवन का फांडेशन है यह बहुत ओरेंजश साइड है या कंसिस्टैंसी की बात करें तो पॉंटस की बीवी क्रीम तोड़ी लायट-कंसिस्टैंसी की फिर्ड होती है एसली और यह हमारी थोड़ी सी थिक कंसिस्टैंसी में हैं आप देख सकते हैं related कि अगर बात करें पैकेजिंग की गाइस तो दोनों की पैकेजिंग मुझे सिमलर ही लगी दोनों पर्म ट्यूब में है ब्लू हेवन में सिर्फ एक ही साइज अवलेबल है यही वाला आपको मिल पाएगा गाइस आपको 3-4 साइज अवलेबल हैं अच्छे से लेकिन जो हमारा हाई कवरिज फाउंडेशन है इसमें पैरबेन भी आपको मिल जाएगा बट पॉंड्स वीवी क्रीम में पैरबेन नहीं है जो कि मुझे इसमें दे किया मैंने तो नहीं दिखा तो बाकी अगर होता है तो मैं स्क्रीम में बता दूगी आपको डिटेल गाइस अब मैं दोनो मैं स्क्रीम में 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 स्क्रीम प्साद को ओर सबस्टाइब सबस्र आभला सबस्टाइब हुआ कर दो हुआ हुआ हята हुआ हुआ कि पड 열ते चरे खरी फ Nee कि ँष कम एख जो टो कर दो आ बाल खर भी जैसा कि आपने खुद डेमो में देखा होगा कि जो मुझे ब्लू हैवन का फांडेशन का कवरेज थोड़ा सा ज्यादा लगा लिकिन यह थोड़ा सा बनावटी कविश देता है मतलब कि थोड़ा सा ओवर्डू कवरेज मुझको लगता है ब्लेंड होने में यह बहुत अच्छा है बट गाईस से यह थोड़ा सा अगर आप नाच्रल फिनिश पसंद करते हो तो यह उतना नाच्रल फिनिश नहीं देता है जबकि हमारा पॉंट्स बीवी क्रीम बहुत नाच्रल फिनिश देता है बहुत नाच्रल साइड है आप डेली फोर आर्ज लगी इससे जादा यह स्टेन नहीं करते हैं आपको दोनों ही फाउंडेशन दोनों ही प्रोडेट्स को अच्छे से सेट करना पड़ेगा अपने कॉम्पाक्ट पाउडर से लूस पाउडर से अगर फाउंडेशन की तो यह भी ऑक्सिडाइस हो जाता है लगाते ह लिए या आप डेली परपस में थोड़ा सा अगर आपके ड़ा का स्पोर्ट जादा है तो आप डेफिरिटली अप्लु हेवन का हाई कवरिश फाउंडेशन पर्टेस कर सकते हैं आप बहुत लाइट कवरिश फाउंडेशन चाहते हो डे टू डे वियर फाउंडेशन तो आ थैं कि भू वच्कि इंडेशन या तो व्यह दोतरतत प्यू झतरतत हैं निक्स्?"